हीर, उठ जाओ, कोई तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। वो जो गहरी नींद सोई हुई थी, अपनी नर्स के अल्फाज पर उसकी आंखें झट से खुल गईं। कौन? हसाम? वो जल्दी से बैठकर यहाँ वहाँ देखते हुए पूछने लगी। हम्म, कल आपको डिस्चार्ज किया जाना था, मगर हसाम सर ने स्पेशल रिक्वेस्ट की है आपको आज ही डिस्चार्ज किया जाए। बाहर आपके लिए गाड़ी इंतज़ार कर रही है। नर्स के इन्फॉर्म करने पर अपने आसपास किसी को ना पाकर उससे मायूसी हुई। फिर ख्याल आया हसाम ने एक दिन पहले डिस्चार्ज करवा दिया है, शायद इसलिए कोई यहाँ नहीं है। वो कपड़े बदल कर एक नज़र हंटर को देखने के बाद बाहर की जानिब बढ़ गई, जहाँ एक मर्सिडीज़ और सात तीन जीपें उसका इंतज़ार कर रही थीं। वो गाड़ी में बैठकर वजदान साहब के मेंशन में चली गई, जहाँ एक मुलाजमा उसे अपने साथ लिए ऊपर वाले फ्लोर पर थर्ड रूम में ले गई, जहाँ एक ड्रेस और उसके साथ रेड रोज़ पड़ा हुआ था, जिसके नीचे एक चिट थी।
प्लीज़ ये पहन लो मेरी बमबोला, मिस you.
उसने चिट पर लिखे अल्फाज कई मरतबा मुस्कुराते हुए दोहराए। फिर उसने गुलाब की पत्तियों को अपने हाथ की पोरों से छुआ। उसके बाद वो उसे बेड पर रखकर वहाँ पड़ी ब्लैक फ्रॉक के साथ कैपरी पकड़कर वॉशरूम में घुस गई ताकि फ्रेश होकर तब्दील कर सके। कपड़े तब्दील करके ड्रेसिंग के सामने खड़े होकर वो लाइट लाइट सा रेडी होकर बेलकोनी में जाकर खड़ी थी, लेकिन हसाम का अभी तक कोई नामो निशान नहीं था।
वाह, बहुत खूबसूरत लग रही हो।
हसाम जो अभी रूम में दाखिल हुआ था, हीर को बेलकोनी में खड़े देखा तो वो भी उसकी जानिब बढ़कर उसे खुद से हग करते हुए बोला, फाइनली आ गई मेरी याद, कहाँ थे इतने दिन? वो रुख पलट कर उसे देखते हुए बोली,
बस मसरूफ़ था कुछ काम में, प्लीज़ मेरी जान, सॉरी।
वो मासूमियत से अपने कान पकड़ता हुआ बोला तो वो ना चाहते हुए भी मुस्कुराने लगी।
मतलब माफ़ी मिल गई?
क्या करूं, मेरा दिल बहुत बड़ा है। उसे तंग करते हुए बोली तो वो हंसते हुए नीचे झुककर उसके पेशानी पर अपने लब रखा। फिर उसने साइड टेबल का दराज खोला और उसमें से एक बॉक्स निकाला। उसमें से ब्रेसलेट निकाल कर हीर के बाजू में पहनाने लगा।
मैं बहुत देर से तुम्हें ये पहनाना चाह रहा था, लेकिन हालात इजाज़त ही नहीं दे रहे थे।
वो नरमी से बोला, ये बहुत ब्यूटीफुल है हसाम। वो नीचे झुककर उसके ऊपर अपने लब रखते हुए बोली तो हसाम की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हो गई।
हीर, तुम बिल्कुल चमकते हुए चांद की तरह हो, जिससे मेरी दुनिया में आकर उसे मज़ीद रोशन कर दिया।
वो उसे अपनी बाहों में भरता हुआ बोला तो हीर की खुशी से गाल धमकने लगे। तुम भी ऐसे ही बहुत स्पेशल हो, तुम्हारे बिना मैं अधूरी हूँ। तुम मुझे मुकम्मल करते हो हसाम वजदान। Thank God वो भयानक वक्त गुजर गया है, अब मैं तुम्हारे साथ बगैर किसी खौफ के रह सकती हूँ। वो उसके सीने पर सर रखती हुई बोली,
लेकिन हीर, हमारी ज़िंदगी खतरे और खौफ के गिर्द ही घूमती है।
तुम ऐसा क्यों कह रहे हो?
क्योंकि ये हकीकत है और तुम इस दुनिया के लिए नहीं बनी। हीर, तुम बहुत मासूम हो यार, ये दुनिया मासूमों के लिए नहीं है।
हाँ, तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, तुम्हारे साथ मैं यहाँ रह लूँगी। वो कंधे उचकाते हुए बोली,
लेकिन मुझे फ़र्क पड़ता है। पता है वो लम्हा मेरे लिए कितना खौफनाक था जब तुम गाड़ी में मेरे बाजू में ही तकरीबन बेहोश हो गई थी। ये दुनिया तुम्हारे लिए नहीं है हीर। मैं चाहता हूँ तुम
तुम क्या चाहते हो हसाम? साफ साफ अल्फाज में कहो ना, तुम मुझे छोड़ना चाह रहे हो?
व्हाट? मैं बस कह रहा तुम।
I hate you. वो उसके अल्फाज मुकम्मल होने से पहले गुस्से से कहकर रूम से बाहर निकल गई, मगर वो उसका बाजू पकड़ गया।
क्या बकवास कर रही हो? बात पूरी सुनी नहीं और ऐसे हाइपर हो रही हो तुम। तुम्हें हो क्या गया है?
मुझे ये खौफ मारे जा रहा था कि तुम मुझे छोड़ दोगे और तुम अभी वही कहने वाले हो। वो तकरीबन रोते हुए चिल्लाई, इस चीज़ से बेखबर के नीचे लोग मौजूद हैं।
लेकिन तुमने मेरी बात मुकम्मल नहीं सुनी। मैं बस कह रहा था तुम पाकिस्तान चली जाओ।
वाह ग्रेट, इनडायरेक्टली कहा तो वही ना। वो तल्ख लहजे में बोली।
फॉर गॉड सेक हीर।
उसका हाथ छोड़कर अपने बालों में हाथ फेरने लगा। तुम मुझे पाकिस्तान भेज रहे हो क्योंकि तुम मुझे छोड़ रहे हो। वो जलती निगाहों से उसे देखते हुए पूछने लगी।
ओ माय गॉड हीर, मैं सिर्फ तुम्हारी हिफाजत के लिए।
ओ शट the hell up, मुझे इस हिफाजत के लफ्ज़ से ही नफरत हो गई है। इसी को इस्तेमाल करके मेरा बाप मुझे छोड़ गया था और यही तुम कर रहे हो। वो दीवाना वार उसके सीने पर मुक्के मारते हुए चीखी।
हीर।
मर गई हीर, जाओ निकलो यहाँ से, नहीं ज़रूरत मुझे किसी की भी। उसके अल्फाज काटते हुए बोली।
मेरी बात तो।
क्या बात? समझ आ गया मुझे, तुम भी मेरे बाप की तरह कायर हो। मेरी ज़िंदगी में दो आदमी हैं, एक शोहर और दूसरा बाप। और मज़े की बात पता है क्या, दोनों ही बेहिस और बुज़दिल।
खामोश।
इससे पहले वो मज़ीद बोलती, हसाम का हाथ हवा में उठा।
कुछ भी बकवास करने से पहले सोच लिया करो किसके बारे में बोल रही हो।
वो अपने उठे हुए हाथ को मुट्ठी की शक्ल में बंद करके जहरीले लहजे में बोला, हाँ तो झूठ क्या है इसमें? अभी वो आग बगोला होकर कह ही रही थी कि उसकी त्वचा सीढ़ियों के पास खड़े रॉयल से खींची, जो नासमझी सुन दोनों को ही देख रहे थे। हीर की निगाह एक वजूद से टकराई तो वो हसाम के पास से गुजर कर जाकर उनके सामने खड़ी हो गई, जो सोफे के करीब खड़े फिक्रमंदी से उसे ही देख रहे थे। आप इतने बेरहम और संगदिल क्यों हैं? वो सबकी उठती निगाहों को नज़रअंदाज करके जहांज़ेब साहब के सामने खड़े होकर उनकी आंखों में देखते हुए सवाल करने लगी तो रॉयल्स और ब्लैक जो सब वहाँ इकट्ठे थे, बड़ों से लेकर बच्चों तक शदीद झटके से ये मंजर देखने लगे।
तुम ऐसे बॉस से कैसे बात कर सकती हो?
शारिब ने गुस्से से कहा।
हाँ हीर, कोई।
मैं यहाँ किसी के बॉस से नहीं बल्कि अपने बाप से मुखातिब हूँ। इससे मेहरबानी होगी अगर कोई इसमें दखल अंदाजी ना करे। वो तल्खी से बोली तो उसके अल्फाज पर सबके मुंह खुल गए। जिन्हें पता था वह खामोश रहे, जो इस बात से लाइम थे उनके चेहरे देखने के काबिल थे।
हीर बेटा।
नहीं हूँ मैं आपका बेटा, ये लफ्ज़ आप बोलना भी मत। वो गुस्से से बोली तो जहांज़ेब साहब ने तकलीफ से अपने लब भींचे। अगर आपका बेटा होती तो आप ये सब कुछ ना करते मेरे साथ जो आप उन्नीस साल से करते हैं। आपने मुझे बाप की शफ़क़त और मोहब्बत से महरूम रखा। आपके होते हुए मैंने यतीमों वाली ज़िंदगी गुजारी, आपको तरस नहीं आया मुझ पर। ये अल्फाज कहते हुए उसकी आंखें अश्कबार हुईं तो जहांज़ेब साहब ने उसे अपनी बाहों में समेटना चाहा, मगर वो फुर्ती से उनसे दूर हो गई तो वो अज़ियत से अपनी आंखें बंद कर गए।
हीर।
उन्होंने सुर्ख होती आंखों से उसे देखते हुए पुकारा। तीन साल बाबा, मैं सिर्फ तीन साल की थी जब आप मुझे छोड़कर चले गए। मैंने हर दिन हर रात दरवाजे पे खड़े होकर आपका इंतज़ार किया है।
आप अब आओगे, आप अब आओगे, मगर आप कभी नहीं आए। ये कहते हुए वो शिद्दत से रो दी तो उसके लहजे और अल्फाज में दर्द महसूस करके पास खड़े सब उसे तकलीफ़ से देखने लगे। आयमा बेगम ने आगे बढ़कर उसे अपने सीने में भींचना चाहा, मगर हुरिया बेगम ने उसके कंधे पर हाथ रखकर रोक गई, क्योंकि वो चाहती थी इतने सालों से बाप बेटी के रिश्ते में जो कड़वाहट है वो बाहर निकल जाए। कहते हैं बेटे माँ के लाडले होते हैं, तो बेटियाँ बाप की शहजादियाँ उसका सुकून होती हैं। क्या मैं आपकी शहजादी बेटी नहीं थी जो आपने मुझे यूँ खुद से बेगाना कर दिया? क्या आपको मेरा वजूद पसंद नहीं था? अगर नहीं पसंद था आप मुझे बताते, मैं आपके कहे के मुताबिक ढल जाती, लेकिन आप मेरे साथ यूँ तो ना करते। मेरे पास तो माँ भी नहीं थी, सिर्फ आप ही तो थे, और आप भी। ये कहते हुए उसकी आंखें रवानी से बरसने लगी। जहांज़ेब साहब उस तक पहुँचना चाह रहे थे, मगर वो फासला उनके और अपने दरमियान बनाती जा रही थी। हसाम का बस नहीं चल रहा था वो उसे सबसे छुपा कर बहुत दूर ले जाए।
हीर, मैंने उस वक्त जो किया वो ही ठीक था। उस वक्त मैं तुम्हें अपने साथ नहीं रख सकता था क्योंकि
क्योंकि आप अंडरवर्ल्ड के बादशाह बन रहे थे तब। आपके लिए माफिया, दहशतगर्दी और जुल्म परस्ती की ज़िंदगी अपनी बेटी से बढ़कर थी। वो उनके अल्फाज काट कर आग बगोला होती हुई बोली तो सबने नासमझी से उसकी तरफ देखा। हीर, तुम ये क्या कह रही हो आजकल? तुमने कल भी यही कहा था, हसाम माफिया की ड्यूटी दे रहा होगा। ईशाल जो तब से अपने दोस्त के दुख में दुखी थी, उसके अल्फाज पर ना चाहते हुए भी बोल पड़ी, हाँ तो जो असलियत है वही बोलूँगी ना। अब नए अल्फाज तो ईजाद नहीं होंगे। दहशत गर्दों को दहशत गर्द ना बोलूँ तो और क्या बोलूँ? उससे हन लहजे में बोली, लेकिन हीर, क्या हीर? वो विशाल के अल्फाज काटती हुई बोली, ये आला मेंशन, बिजनेस, जायदादें मासूम लोगों को लूट कर उनका कत्ल करके बनाए गए हैं। जब इनमें रहते हो घुटन नहीं होती, ज़मीर मलामत नहीं करता। वो जहांज़ेब साहब की तरफ देखते हुए सुलगते लहजे में पूछने लगी, हीर तुम ज़्यादा बोल, शर्म आनी चाहिए आपको। चार पैसों और सस्ती शोहरत के नाम पर इतना घटिया काम करते हुए, लोगों के घर उजाड़ते हुए आपको तकलीफ नहीं होती? ओह, आप जैसे बेहिस लोगों को कहाँ दर्द होता है जो नस्लें तबाह करने के आदी हूँ, उनके लिए तो अपनी सगी औलाद को भी छोड़ना मामूली सी बात है। वो तंज़िया और खुश सा कहकहा लगाकर बोली, साथ ही उसकी आंखों के किनारों से आंसू गिरने लगे तो जहांज़ेब साहब ने अफसोस से नाम सर हिलाकर अपनी आंखें बंद कर दी। वहाँ खड़ा हर इंसान उस शख्स की पावर से वाकिफ़ था। अगर वो चाहे तो हीर का फौरी मुंह बंद करवा सकता है, लेकिन एक बाप की मोहब्बत उस पावरफुल शख्स के हाथ बांध गई थी। वो अपनी ज़िंदगी में कभी इतना हारा था जितना इस पल हारा हुआ महसूस कर रहा था। आंखें क्यों बंद कर ली? खोले ना। अब आंखें मिलाने की हिम्मत भी नहीं रही।
एनफ इज एनफ. तब से तुम्हारी बदतमीज़ी बर्दाश्त कर रहा हूँ। अब मज़ीद एक लफ्ज़ तुम मेरे भाई से कहा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
वजदान साहब जो चुपचाप तब से सब देख रहे थे, हीर के इन अल्फाज पर उनकी बर्दाश्त जवाब दे गई तो फौरी बोले, क्या बदतमीज़ी?
यही कड़वी सच्चाई है। वो एक एक लफ्ज़ चबा कर बोली। जहांज़ेब साहब जो तब से सब बहादुरी से बर्दाश्त कर रहे थे, उनकी हिम्मत जवाब देगी और पाँव ने मज़ीद सहारा नहीं दिया तो वो पीछे की जानिब गिर गए। वो तो पीछे सोफ़ा था, इसे ज़मीन पर गिरने से बच गए। वहाँ मौजूद सबके सब तकलीफ़ से उनकी जानिब भागे। कहते हैं एक मर्द सब दुख दर्द बर्दाश्त करने की ताकत रखता है, लेकिन जवान औलाद जब सवाल उठाती और जहरीले अल्फाज बोलती है तो वो अपनी उम्र से पहले बूढ़ा हो जाता है। वो अपनी औलाद की बेकदरी के आगे कमज़ोर पड़ जाता है और वही जहांज़ेब साहब के साथ हुआ था।
नहीं है ये सच्चाई। We are not bloody mafia people. तुमसे आखिर ये सब कहा किसने है? किस जहन्नुमी शख्स ने तुमसे कहा है कि हमारा ताल्लुक अंडरवर्ल्ड से है और तुम्हारा बाप वहाँ का बादशाह है?
ये जो कुछ फासले पर धड़कते दिल के साथ अपने बाबा को अपना सर हाथों में पकड़ा हुआ देख रही थी, जहाँ उनके भाई उनके इर्द गिर्द ढाल बनकर खड़े हो गए थे। उसका बस नहीं चल रहा था अपने बाबा के करीब जाकर उनसे पूछे वो ठीक हैं। वो बेशक कुछ भी कह ले, जब बाप को तकलीफ़ होगी बेटी की जान पर खुद ब खुद बन आएगी। शावर के अल्फाज पर उससे उनसे निगाहें हटाकर उसकी जानिब देखा जो झुलसी निगाहों से उसे ही देख रहा था। हीर ने सोफे के पिछली जानिब देखा जहाँ हसाम जहांज़ेब के कंधे पर हाथ रखकर अफसोस से उसे ही देख रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था इस पागल लड़की को कैसे समझाए। फिर वो उनसे दूर होकर उसकी जानिब कदम बढ़ा गया।
बोलो हीर, किसने कहा हम माफिया के लोग हैं?
शज़ाम और सुहान जो तब से पज़ल होकर सारी सिचुएशन देख रहे थे, उसके करीब आकर फ़िक्रमंदी से पूछने लगे तो हीर ने अपने ज़हन पर जोर दिया तो उसे एक भी ऐसा लम्हा याद नहीं आया जहाँ उन लोगों ने उससे कहा कि वो माफिया के लोग हैं। वो
हाँ बताओ किसने?
उसने वापस से अपने ज़हन को खंगालना चाहा तो कुछ भी नहीं मिला, क्योंकि ये हमेशा उससे सोचा था, किसी ने उसे कहा तो नहीं था। असम को बर्नाडो के रूप में देखा, फिर किडनैपिंग, फिर एडॉप्टिंग, जहांज़ेब का वहाँ रहने के लिए ब्लैकमेल करना, लेकिन इस दौरान किसी ने भी उसे नहीं कहा कि वो लोग माफिया से हैं। ओ तो फिर तुम लोग क्या हो? असम ने मेरी किडनैपिंग की थी, फिर प्लेन में डायमंड चोरी किए, ब्राज़ील में वॉच चुराई थी, फिर न्यूयॉर्क में डायरेक्ट ट्रेनिंग और फिर एक और मिशन, और वहाँ से भी डेटा चोरी किया था। मतलब आप लोग चोर हो? वो मासूमियत से पूछने लगी तो उस खतरनाक सूरत हाल पर भी ना चाहते हुए सबके लब हल्के से मुस्कुराए।
नहीं, कुछ खुदा का खौफ करो, हम दी रॉयल्स हैं, हमें चोरियां करनी क्यों पड़ेंगी?
बनान ने आईब्रो उचका कर कहा, हाँ तो तुम लोग जो इतने अमीर हो, लोगों का माल लूट लूट कर ही बने हो। असम ने मेरी आंखों के सामने हीरे और वॉच चोरी किए हैं, खुदा जाने तुम लोग और क्या क्या चोरी करते हो। वो भी तुर्की बा तुर्की बोली तो सब संजीदगी से उसे देखने लगे।
हीर, हम लोग चोर भी नहीं हैं।
वहाँ सामने लंबा सांस खींचते हुए कहा, तो फिर क्या हो? तुम लोगों की ट्रेनिंग किसी मिलिट्री के लोगों से कम नहीं। अगर तुम लोग माफिया से नहीं हो तो? ओ माय गॉड, कह दो ये झूठ है। जब उसके दिमाग में कुछ क्लिक हुआ तो वो फैली हुई आंखों से उन सब की जानिब देखते हुए बोली,
ये सच है, हमारी सीक्रेट एजेंट्स की एजेंसी है।
हम खुफिया वर्क करते हैं। तुम अपने बाबा कुछ लम्हों पहले कह रही थी कि वो लोगों के घर उजाड़ रहे हैं। हकीकत तो ये है कि वो लोगों के घर संवार रहे हैं, वो नस्लों को तबाह होने से बचा रहे हैं। तुम्हारे बाबा सिर्फ किसी एक मुल्क के ख़ानदानों की हिफाजत नहीं कर रहे, बल्कि पूरी दुनिया की हिफाजत कर रहे हैं। उन्होंने किसी से कुछ लूटा नहीं, बल्कि अपनी जान पर खेल कर अपने अपनों से जुदाई काट कर लोगों को बस दिया है और दिन रात बस यही कोशिश कर रहे हैं कि इस दहशतगर्द लफ्ज़ का ही नामो निशान किसी एक मुल्क से नहीं बल्कि दुनिया से मिटा दें।
वजदान साहब के बताने पर ही शौक से ये इन्फॉर्मेशन हिफ्ज़ करने की कोशिश करने लगी। और लेकिन ये कैसे पॉसिबल है? ऐसा करना नामुमकिन है। वो अपने खुश्क होते लबों पर ज़ुबान फेरते हुए बोली।
कैसे नामुमकिन है? कुछ भी नामुमकिन नहीं होता, सब पॉसिबल है।
यावर ने संजीदगी से कहा, लेकिन इग्नेशियो ने कहा था मेरे बाबा अंडरवर्ल्ड के बेताज बादशाह हैं, वो कैसे फिर? वो नासमझी से पूछने लगी तो वजदान साहब ने कहकहा लगाया।
जैसे लोहे को लोहा काटता है, बिल्कुल वैसे ही माफिया का सफाया करने के लिए माफिया के अंदर घुसना होगा। अक्सर बड़ों से ये तो सुना होगा, बादशाह अगर अपनी कुर्सी पर बैठा रहे तो उसके उनकी तकालीफ की खबर नहीं होगी। इसलिए लोगों की मसाइब तक पहुंचने के लिए वो अक्सर अपना हुलिया बदल कर उनमें घूमा करता है, ताकि हर चीज़ को अपनी आंखों से परख सके। यही तुम्हारे बाबा का स्टाइल है। किसी चीज़ को जड़ से खींचने के लिए, उसकी मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए वो उसमें धंस जाते हैं। माफिया के लोगों के लिए वो माफिया हैं, बिजनेस की दुनिया के लिए वो वर्ल्ड बेस्ट बिजनेसमैन हैं और हर मुल्क की आर्मी के लिए वो रेड टीम के सरबराह हैं, जो करप्ट लोगों पर रेड डालने के लिए उन्हें हर वक्त इन्फॉर्मेशन मालूमात फराहम करते हैं और हर मुल्क के माफिया से मुतल्लिक मिशन के लिए मदद के लिए अपने लोग भेजते हैं और उनके वो लोग हम दी रॉयल्स हैं।
हसाम ने वहाँ मौजूद सब लोगों की जानिब इशारा करते हुए कहा,
ये रॉयल्स का खिताब हमें यूं ही नहीं मिला, हमने कमाया है। लोगों को लगता है पैसे के रूच की वजह से है, लेकिन ये हमारी दिन रात अनथक मेहनत का सिला है।
जब तुम पाकिस्तान थे वो तुम्हारा मिशन था, लेकिन तुम्हारे बारे में न्यूज़ तो मीडिया में गर्दिश कर रही थी, उन सबको कैसे दबाया? और हीरे क्यों चुराए? और सबसे बढ़कर ब्राज़ील में वॉच क्यों चुराई? मुझे क्यों किडनैप किया? वो अपने ज़हन में उभरते सवाल पूछने लगी।
हाँ, मैं मिशन पर था और मैंने जानबूझकर बर्नाडो का हुलिया तैयार किया हुआ था, जो कि मैं नहीं हूँ। तुम मीडिया की स्टूडेंट हो, तुमने बर्नाडो के बारे में क्या सुना हुआ था?
वो पचास साल का है, उसका ताल्लुक इटली से है और वहाँ का डॉन है। वो नरमी से बोली।
एग्जैक्टली, जो कि मैं दूर दूर तक नहीं हूँ। मैं रज़ा बर्नाडो, जो कि इटली का डॉन था, जिसका राइट हैंड अरहम था। अरहम की मौत के बाद उसके केस को मैंने हैंडल किया तो मुझे पता चला कि एक पाकिस्तानी ऑफिसर हाथ मुंह धोकर उस केस के पीछे पड़ा हुआ था, जिसकी उस दौरान मौत हो गई। तो मैं पाकिस्तानी जेल में रहकर कुछ इन्फॉर्मेशन ढूंढना चाह रहा था। अक्सर जेल में करप्ट लोग ज़्यादा होते हैं। इतनी इन्फॉर्मेशन आपको बाहर रहकर नहीं मिलेगी जितनी अंदर रहकर मिल जाएगी। मैं बस पाकिस्तान के मुकम्मल करप्ट लोगों के हालात जानने के लिए सेंट्रल जेल में था।
लेकिन रज़ा बर्नाडो ही क्यों?
बताया तो है, पाकिस्तानी ऑफिसर ने उस पर काफ़ी मेहनत की थी, इसलिए उसका इस्तेमाल किया है। वैसे भी उसे हमारी रेड टीम ने इटली की आर्मी की मदद से गिरफ्तार करवा दिया था, इसलिए उसका नाम इस्तेमाल करने में प्रॉब्लम नहीं थी।
ओके, लेकिन तुम पाकिस्तान के हालात क्यों जानना चाह रहे थे?
क्योंकि मैं ऑफिशियली पाकिस्तानी एजेंट हूँ। मेरे पापा का ताल्लुक पाकिस्तान से था, इसलिए मैं स्पेशली पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाह रहा था, तो मैंने पाकिस्तानी आर्मी चूज़ की।
तो कोई इन्फॉर्मेशन मिली?
हाँ, जिससे हम लोगों ने हीरे चुराए थे वो डायमंड्स की स्मगलिंग कर रहा था। तुमने नोट किया होगा, मैंने एक फ़ाइल भी निकाली थी। उस फाइल में हीरे के कोड्स मौजूद थे। उसके ज़रिए हम लोग असल डायमंड स्मगलिंग डीलर तक पहुंच सकते थे। बस वही चुरा कर मैंने इन्फॉर्मेशन अपनी पाकिस्तानी टीम को दी थी। वो मिशन मैंने पाकिस्तानी सीक्रेट एजेंट के तौर पर मुकम्मल किया था।
ओ, तो मुझे पूरा हफ्ता जेल में क्यों बुलवाया? ऊपर से फुटेज क्यों चलवा दी?
तुम्हें देखकर दिन अच्छा गुजर जाता था। तुम पहली नज़र में ही मुझे भा गई थी। मुझे पता था मैंने एक हफ्ते बाद वहाँ से चले जाना है, इसलिए तुम्हें भी डेली बुलवा लिया।
उसके अल्फाज पर हीर के गालों पर सुर्खी बिखरी थी। तो जहांज़ेब साहब जो तब से सब खामोशी से सुन रहे थे, हसाम के अल्फाज पर उन्होंने उसे घूरा तो वो मुस्कुराते हुए अपने हाथ सरेंडर कर गया।
और यार रही बात फुटेज की, वो किसी बेवकूफ़ ने वहाँ रिकॉर्ड करके मीडिया में दे दी। जब मैं वहाँ से फ़रार हुआ तो, और तुम उस फुटेज में एक बार गौर की, तुम्हारा और मेरा चेहरा वाज़ेह नहीं था। पुलिस ने तुम्हारे खिलाफ मजबूरी के तौर पर एक्शन लिया, क्योंकि यह खबर आग की तरह फैल गई थी, क्योंकि तुम्हारी इन्फॉर्मेशन बाहर सिपाही के रिकॉर्ड में मौजूद थी। पहले तो मैंने सोचा ऐसे ही चला जाऊं, फिर सोचा तुम्हें रेस्क्यू कर लूं। जब मैं तुम्हें पुलिस गाड़ी में लेकर निकला तो एक बार मैंने तुम्हें छोड़ दिया, फिर बॉस से कॉल करके ऑर्डर्स जारी किए, तुम्हारे साथ जो लड़की है उसे ले आओ। उनके अल्फाज में पहली बार हुक्म के साथ घबराहट भी थी। मुझे अजीब सा लगा, एहसास हुआ कुछ गड़बड़ है। है अब पता चला वो गड़बड़ असल में है क्या थी।
वो जहांज़ेब की जानिब देखता हुआ बोला, ज़ाहिर सी बात है उनकी बेटी मुश्किल में थी, उनके अल्फाज से परेशानी तो होगी ना।
बाद में बॉस ने पाकिस्तानी आर्मी से राब्ता करके उनसे कहा कि वो अपनी मीडिया में न्यूज़ दें कि पाकिस्तानियों ने रज़ा बर्नाडो को पकड़कर इटली की फ़ौज के हवाले कर दिया है, क्योंकि असल मुजरिम वो उनका ही था, सो सज़ा देना उनकी आर्मी का ही हक है और वो लड़की मासूम है। बस फिर चीफ की ये स्टेटमेंट सेकेंड्स में सोशल मीडिया में वायरल हो गई और लोग तुम्हें और मुझे भूल गए। वैसे भी यार पाकिस्तानी फ़ौज की बात हो रही है जो दुनिया की बेस्ट फ़ौजों में से एक है, उसकी आंखों के सामने से दुश्मन कैसे बचकर जा सकता है।
वो आखिर में इतराते हुए बोला,
ब्राज़ील में भी रेड टीम ने वहाँ के डॉन एंथोनियो को पकड़वाया था। इशाल के बाबा उस मिशन के सरबराह थे, उनको मदद की ज़रूरत थी, इसलिए मैं न्यूयॉर्क जाने की बजाय तुम्हारे साथ ब्राज़ील चला गया। वहाँ मैंने रेड टीम को मेंबर होने के तौर पर मिशन कर रहा था। घड़ी चोरी करना महज एक बहाना था, असल मकसद एंथोनियो को रंगे हाथों आर्मी के हाथों पकड़वाना था। तुमने अगर ध्यान दिया हो तो वहाँ पुलिस आई थी, वो बस इसी सिलसिले में आई थी।
और उस मिशन के दौरान बॉस की जानिब से हुक्म था कि देखा जाए तुम इमोशनली और मेंटली कितनी स्ट्रांग हो। बस इसीलिए तुम्हारे साथ काफ़ी सख्ती की गई। यही वजह थी इशाल के बाबा ने तुम्हें रखेल वाला कमेंट पास किया था, जिसका तुमने काफ़ी जुर्रत से सामना किया था। तुमने जितने सवाल किए मैंने तुम्हें सबके जवाब दे दिए, बाकी के जवाब तुम्हें बाबा दे सकते हैं।
हसाम संजीदगी से कहकर जहांज़ेब की जानिब देखने लगा तो हीर ने भी अपने बाबा की जानिब देखा जो फ़िक्रमंदी से उसे ही देख रहे थे। बाबा, आप सारी दुनिया के मुहाफ़िज़, अपनी बेटी को क्यों छोड़ दिया? देखे ना, अपने आसपास सब अपने बच्चों के साथ है। आपको कभी मेरी याद नहीं आई? आपका दिल नहीं किया मुझसे मिलने को, मुझसे बातें करने को, मुझे ज़माने की ऊंच नीच सिखाने को? पता है मैं कितनी रातें रोकर आपको याद करके गुजारी हैं। आपने क्यों किया मेरे साथ ऐसा? वो छोटे छोटे कदम उठाकर उनके करीब जाकर पूछने लगी तो वो खड़े होकर उसे अपने गले से लगा गए तो वो शिद्दत से रो दी। ठीक है, आप दुनिया के लिए हीरो हो, लेकिन बाबा मुझे भी तो ज़रूरत थी, मुझे क्यों छोड़ दिया? मेरे पास तो मामा भी नहीं थी। उसके सिसकते हुए पूछने पर जहांज़ेब साहब की आंखों से आंसू बहकर उसके गालों में गिरने लगे।
मैं चाहता था तुम्हें हर पल अपने सीने से लगा कर रखूं, लेकिन बेटा मैं मजबूर था। तुम्हारी माँ की मौत उसी दहशतगर्दी के हाथों हुई थी। तुम साल भर की थी जब तुम्हारी मामा एक दिन कुछ मुलाजमाओं के साथ शॉपिंग करने गई तो वहाँ मार्केट में ब्लास्ट हो गया, जिसमें तुम्हारी मामा की वफ़ात हो गई। मुझे तुम्हारी मामा से बहुत मोहब्बत थी। मोहब्बत क्या है, इश्क था। उसकी मौत सुकून से जीने नहीं दे रही थी। दो साल बाद मैं सब छोड़ छाड़ कर अपनी मंजिल की जानिब बढ़ गया। ज़हन में बस एक ही जज्बा था कि कैसे भी करके मुझे इस जुल्म को ख़त्म करना है, उसकी जड़ों को खींचना है। बस उसी सफ़र में काफ़ी लोग मेरे साथ शामिल हो गए। मैंने एक खुफिया एजेंसी बनाई जिसका नाम रेड रखा, जो पूरी दुनिया के आदमियों की मदद कर रही थी। साथ में मैंने बिज़नेस की दुनिया में अपना नाम बनाया। मेरी टीम में जितने भी लोग हैं मुझे सभी अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ हैं। लेकिन वहाज, वजदान, यावर, अफ़ान और बाकी सब रॉयल्स मेरी फैमिली बन गए। हम लोग दिन ब दिन और आसमानों की तरक्कियों को छूने लगे। इस दौरान मैंने तुम्हें अपने पास इसलिए नहीं बुलाया और ना तुमसे राब्ता किया क्योंकि मैं लोगों को अपनी कमज़ोरी नहीं बताना चाहता था। मैं तुम्हारी माँ की तरह तुम्हें भी जुल्म का निशाना बनते हुए नहीं देख सकता था। जानती हो ना, इंसान जब बहुत ऊंचाइयों पर होता है, ये जालिम समाज उसके ख़ानदान को ही टारगेट बनाते हैं।
उन्होंने कहकर एक ही आंखों से आंसू चुने जो मुसलसल बह रहे थे।
मैंने जब जब तुम्हें अपनी फैमिली में शामिल करने का सोचा, कुछ फैमिली वाले ही हादसे अपनी नज़रों के सामने देखे। जैसे वजदान की फैमिली को टारगेट किया गया तो हुरिया आठ साल कोमा में रही, उसकी बेटी की वफ़ात हुई। ऐसे ही वहाज की बेटी को टारगेट करके उसको कत्ल कर दिया गया।
उनके अल्फाज पर वहाँ मौजूद सब लोगों के ज़ख्म ताज़ा हो गए, सबकी आंखें नम होने लगी।
हीर, मैं डरता था मेरे पास होने से तुम्हारी जानी नुकसान ना हो। यही वजह थी मैंने तुम्हें खुद से दूर कर दिया। अगर मैं तुम्हें अपने पास रखता तो उस मेंशन की चार दीवारी में कैद रखता। मेरा दिल हर वक्त तुम्हें लेकर डरता रहता। यही वजह थी मैंने तुम्हें पाकिस्तान में तुम्हारी मासूमियत भरी ज़िंदगी जीने दी।
मैं तुम्हारी किसी भी चीज़ से बेखबर नहीं था। मैं चाहता था तुम अपनी लाइफ की ये स्टेज सुकून से जी लो, क्योंकि तुम्हारी ग्रेजुएशन के बाद मुझे तुम्हें अपने पास बुलवाना ही बुलवाना था। मुझे पता था तुम इतनी जल्दी मुझे एक्सेप्ट नहीं कर पाओगी, इसीलिए वहाज को तुम्हें अडॉप्ट करने का मशवरा दिया ताकि तुम भी यहाँ आकर बाकी बच्चों के साथ ट्रेनिंग ले सको। हीर, मैंने तुम्हें इतने अरसे खुद से दूर रखा, मुझे उस पर कोई पछतावा नहीं है। हर बाप चाहता है उसकी औलाद महफूज रहे, बेशक वो फिर साथ रहकर रहे या दूर रहकर। देखो, तुम मेरे पास आई हो, मेरे बेस्ट आदमी ने तुम्हें ट्रेनिंग दी, लेकिन तुम फिर भी ज़ख्मी हो गई, बात तुम्हारी जान पर आ गई।
ये कहते हुए वो रो पड़े तो हीर ने अपना चेहरा ऊपर उठाकर उनकी आंखों से आंसू खुश्क किए। बाबा आई लव यू, वो मोहब्बत से बोली। जिस बाप ने उसकी हिफाजत के लिए इतना सहा हो, वो भला ऐसे बाप से नाराज़ कैसे रह सकती थी।
आई लव यू टू बाबा की जान।
वो नम आंखों से मुस्कुराते हुए उसके पेशानी चूमते हुए बोले, बाबा ये सब इतने मजबूत और बाहौसला हैं क्योंकि इनके हर कदम पर आप उनके साथ थे, इसलिए ये सब दी रॉयल बन गए। लेकिन मेरे पास आप नहीं थे, इसलिए इतनी ट्रेनिंग के बावजूद खुद पर वो भरोसा आया ही नहीं। प्लीज़ बाबा, इस बार मेरी ट्रेनिंग आप करो। वैसे भी जो कदम बाप चलना सिखा दे, दुनिया की कोई ताकत उसे गिरा नहीं सकती। इस बार मेरा आप साथ दें बाबा प्लीज़, जैसे आपने सबका दिया है। वो उनके चेहरे को चूमते हुए इल्तिजा करने लगी तो सब नम आंखों से मुस्कुरा दिए।
ओके, लेकिन इस दौरान तुम्हें सबसे कट ऑफ होकर सिर्फ मेरे पास रहना होगा।
वो आईब्रो उचका कर बोले।
कितना अरसा?
हीर से पहले हसाम ने सवाल किया, भाई वो कैसे उसके बगैर रहेगा? बॉस के अल्फाज तो वैसे ही पत्थर की लकीर होते हैं।
दो साल। व्हाट? कभी नहीं।
हसाम ने एहतजाज किया तो उसकी हालत देखकर सब अपनी हंसी दबाने की कोशिश करने लगे।
तुम मुझ पर सवाल कर रहे हो मिस्टर हसाम?
उन्होंने अपने पहले स्टाइल में आते हुए पूछा तो हसाम ने अपना थूक निकला।
सर जो भी है, लेकिन ये बहुत अरसा है।
वो मुंह बनाता हुआ बोला, बाबा इसकी ना सुने, ये तो वैसे ही मुझे पाकिस्तान भेज रहा था। देखना मुझे मेरे बाबा ट्रेनिंग देंगे तो तुम्हें बताऊंगी हसाम वजदान, मैं इस दुनिया के लिए कितनी मासूम हूँ। जिन्होंने मेरी मामा को छीना है और कितने घर बर्बाद कर रहे हैं, उनके लिए जंगली शेरनी ना बनी तो मेरा नाम ही रॉयल नहीं। उसे एतमाद से कहा तो जहांज़ेब साहब ने खुश होकर उसकी पेशानी को चूम लिया, क्योंकि वो पोलाइट की जगह रॉयल इस्तेमाल कर रही थी, जो कि उनके लिए बहुत मायने रखता था।
यार तुमने पूरी बात नहीं सुनी। मैं कह रहा था तुम्हारी हिफाजत के लिए कुछ अरसा तुम और मैं दोनों ही वहां जाते हैं। फ्री की तरफ से सुनाई जा रही। मैंने भी जाना था तुम्हारे साथ, इसी वजह से इन सबको यहाँ बुलाया था कि गुड बाय कहकर चलते हैं, लेकिन तुम।
वो मुंह बनाता हुआ बोला तो सबका कहकहा हवा में गूंजा।
लेकिन अब तुम अकेले जाओ और जाकर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दो, और इनाम के तौर पर दूसरे साल के अख्ताम पर मैं हीर को तुम्हारे साथ रुखसत कर दूंगा, अगर आयमा को कोई एतराज़ ना हो तो।
जहांज़ेब साहब ने आखिरी अल्फाज साइमा की जानिब देखते हुए कहे, क्योंकि बेशक वो एडॉप्टेड माँ थी, लेकिन उन्होंने माँ का हक निभाया था। नहीं, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। वो हीर के करीब आकर उसके सर पर प्यार देती हुई नम आंखों से बोली तो हीर ने अपने पापा के गले लगे ही आगे बढ़कर उनके रुखसार पर अपने लब रख दिए। वो अभी अपने बाबा से अलग नहीं होना चाहती थी, क्योंकि बहुत अरसे बाद वो उनसे मिली थी, वो इस मोहब्बत को तरस सी आई थी।
लेकिन सर बाकी सब तो ठीक है, लेकिन आपने हीर का मुझसे निकाह क्यों करवाया?
हसाम ने सवालिया नज़रों से उन्हें देखते हुए पूछा तो जो लोग इस खबर से अनजान थे वो शौक से उन दोनों को देखने लगे।
क्योंकि हम जिस दुनिया में काम करते हैं, ज़िंदगी मौत का कोई भरोसा नहीं। मैं अपने अलावा हीर को एक मजबूत सहारा देना चाहता था, जो तुम्हारे अलावा कोई हो ही नहीं सकता था।
वो सुकून से बोले, अल्लाह आपको बहुत ज़्यादा लंबी और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन। वो उनके गिर्द अपना हसार तंग करते हुए बोली, एक सवाल और प्लीज़ प्लीज़। जब सब पास पड़े सोफों पर बैठ गए तो ये जल्दी से उठकर पूछने लगी, रेड टीम के बारे में लोग क्यों नहीं जानते? मतलब सब आर्मी के लोग तुम लोगों को जानते हैं तो तुम लोग की शनाख्त बाहर क्यों नहीं आई?
उन लोगों के पास हमारी कोई शनाख्त नहीं है। हम मास्क पहनकर मुलाकात करते हैं। तुमने नोट किया हो तो जब सब मिशन पर थे, उन्होंने मास्क पहना हुआ था, इसलिए वो लोग हमें सिर्फ रेड नाम से जानते हैं। हमारी उनके पास बस यही पहचान है।
हाजिक ने कंधे उचकाते हुए कहा, ओके, ये लफ्ज़ रेड का मतलब क्या है? मेरा मतलब किस वर्ड पर स्टैंड करता है? Red means rare, extremely dangerous. Ishal ने लब चबाते हुए कहा।
जो कि हम रॉयल्स हैं।
हाजिक ने पुरजोश लहजे में कहा, तभी कुछ मुलाजमीन वहाँ स्नैक्स वगैरह का अरेंज करने लगे।